हेलो हेलो, नमस्कार साथियों, मैं अरुण सक्सेना एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आर डब्ल्यू ए के इस official app, sorry R W A के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी प्यारे साथियों का, प्यारे बच्चों का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन है। जल्दी से सारे बच्चे जुड़ जाइए, क्लास आपकी स्टार्ट हो चुकी है। मोहित जी, मानसू जी, नीरज जी, आशिक जी, महिमा जी, ज्ञान जी, खुशी कुमारी जी, मोहित कटोच जी, शिव जी, अंकुश जी, ज्योत्सना जी, आशिक जी, चौधरी विजयपाल जी, बस आरडब्ल्यू ए स्टूडेंट जी, शिव आधार जी, वाह भाई वाह, बहुत अच्छा। सभी प्यारे साथियों का हार्दिक स्वागत है। पिछली क्लासों की तरह ही आज भी बहुत सारे प्रश्न मेरे पास है आपके लिए, आपके ज्ञानवर्धन के लिए। निश्चित तौर पर विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में ये प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। इस उद्देश्य से मैं इनको लेकर आया हूं और आज की क्लास का जो पहला प्रश्न है वो स्क्रीन पर आपके सामने ये रहा। देखिए, हॉकी विश्व कप 2023 के फाइनल मुकाबले में निम्नलिखित में से किस देश ने बेल्जियम को पराजित करके विश्व कप पर कब्जा कर लिया? नीदरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, भारत और जर्मनी। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। बात हॉकी विश्व कप 2023 की हो रही है। कौन सा ऐसा देश है जिसने बेल्जियम, जो इस विश्व कप का उपविजेता रहा, उसको हराकर इस विश्व कप पर कब्जा कर लिया, इस विश्व कप को जीत लिया? उस देश का नाम क्या है, फटाफट से बताइए। तो हॉकी के दीवाने बहुत सारे होंगे यहां पर, और आप सब लोगों ने एक स्वर में इस प्रश्न का आंसर बच्चों जर्मनी लगाया है। देखिए, ये मुकाबला बहुत दिलचस्प रहा था, बहुत दिलचस्प रहा था। जर्मनी और बेल्जियम के बीच ये मुकाबला हुआ, जर्मनी और बेल्जियम के बीच ये मुकाबला हुआ था और ये दोनों ने तीन-तीन गोल इस मुकाबले में लगाए, लेकिन तीन-तीन गोल जब बराबरी पर मैच छूटा तो गया शूट आउट में। कहां पर पहुंचा मैच? शूट आउट में पहुंचा। और जब ये मैच शूट आउट में पहुंचा तो वहां जर्मनी ने 5-4 से बढ़त बना ली और इस मैच को जीत लिया। किसने जीत लिया? जर्मनी ने जीत लिया और जर्मनी इस मैच का क्या हो गया? विजेता हो गया। ये ध्यान रखिएगा, तीसरी बार, तीसरी बार, थर्ड टाइम, तीसरी बार जर्मनी ने हॉकी विश्व कप को जीता है। कितनी बार जीता? तीसरी बार। थर्ड टाइटल था ये विश्व कप का के रूप में जर्मनी के लिए, ठीक है जी। और इस जो ये जो हॉकी वर्ल्ड कप था इसमें नीदरलैंड मेरे प्यारे साथियों ये तीसरे स्थान पर रहा, यानी कि इसने ब्रॉन्ज मेडल को अपने नाम किया है। क्या ब्रॉन्ज मेडल को किस देश ने अपने नाम किया? तो उसका नाम है आपका नीदरलैंड, ठीक है जी। नंबर एक पर रहा जर्मनी, नंबर दो पर बेल्जियम, नंबर तीन पर नीदरलैंड रहा। ऑस्ट्रेलिया और भारत अन्य विकल्प हैं। ऑस्ट्रेलिया को द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। द्वीपीय महाद्वीप अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किस महाद्वीप को द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है तो ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। और भारत विश्व में जनसंख्या के अनुसार दूसरा और क्षेत्रफल के अनुसार सातवां मुल्क है, ठीक है। सातवें क्रम का, दूसरे क्रम का मुल्क है, जनसंख्या के अनुसार दूसरे क्रम का और क्षेत्रफल के अनुसार विश्व में सातवें क्रम का मुल्क भारत है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर हम आपके सामने रखेंगे और आज की क्लास का जो नेक्स्ट प्रश्न है वो आपको मिलेगा एसएससी सीएचएसएल 2021 परीक्षा का प्रश्न। भारत में मामलूक राजवंश का संस्थापक कौन था? रजिया सुल्तान, इल्तुतमिश, बख्तियार खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक। मामलूक वंश का संस्थापक कौन था? सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे मामलूक वंश किस वंश को कहते हैं। देखिए मामलूक वंश की चर्चा की जाए तो इसी वंश को हम कहते हैं गुलाम वंश, गुलाम वंश, और इन्हीं को कहते हैं प्रारंभिक तुर्क सुल्तान, प्रारंभिक तुर्क सुल्तान, ठीक है जी। और इस वंश की स्थापना किसने की थी? इस वंश की स्थापना मेरे प्यारे साथियों कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, जो 1206 से लेकर 1210 तक शासक रहा इस वंश का। इनके बाद गद्दी पर बैठे इल्तुतमिश 1210 से 1236 तक जो शासन रहा वो इल्तुतमिश का रहा। इनके बाद 1236 से 1240 तक का जो शासनकाल है वो रजिया सुल्तान का रहा। दिल्ली सल्तनत की पहली महिला जो सुल्तान हुई वो रजिया सुल्तान हुई, जो इल्तुतमिश की पुत्री थी, उनकी बेटी थी, ठीक है जी। बख्तियार खिलजी मेरे प्यारे साथियों बिहार का शासक था, बिहार का शासक था और इसी शासक ने नालंदा विश्वविद्यालय में आग लगा दी थी। नालंदा विश्वविद्यालय में विद्यालय में आग लगवा दी थी, आग लगवाई। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि बताइए भाई ऐसा बिहार का शासक कौन था, आक्रमणकारी कौन था जिसने नालंदा विश्वविद्यालय में आग लगवाई? तो आप क्या आंसर लगाओगे? आप आंसर लगाओगे बख्तियार खिलजी ने लगवाई थी, ठीक है जी। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा गुलाम वंश का जो आ, क्या कहते हैं, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था।
आपसे पूछा जाएगा मामलूक वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था। आपसे पूछा जाएगा प्रारंभिक तुर्क सुल्तान कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक था। इसके बाद गद्दी पर जो नेक्स्ट पीरियड, लंबा पीरियड आया, महत्वपूर्ण नेक्स्ट महत्वपूर्ण शासक जो हुआ वो इल्तुतमिश हुआ। और इस इल्तुतमिश के बाद जो नेक्स्ट महत्वपूर्ण शासक हुआ वो महिला शासिका थी रजिया सुल्ताना। सबका टाइम पीरियड भी मैंने आपको लिख दिया, आपको अच्छी जानकारी मिली। इस प्रकार से इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए तीसरा प्रश्न मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। नाभिकीय संलयन अभिक्रिया निम्नलिखित में से किस समीकरण पर आधारित है? E बराबर एम सी स्क्वायर, E बराबर एम सी, C बराबर ई एम और ई टू बराबर एम सी। बताइए भाई, नाभिकीय संलयन की जो अभिक्रिया है वो किस पर आधारित है, ये मुझे बताना है आपको। पहले तो हम बात करेंगे नाभिकीय संलयन आखिरकार कहते किसे हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन, नाभिकीय संलयन। अगर हम चर्चा करें न्यूक्लियर फ्यूजन की, नाभिकीय संलयन की, कलर मेरा अच्छा है ना, आपको दिखाई दे रहा है बोर्ड पर? फटाफट से सभी साथी जरा मुझे कमेंट करके बताएंगे क्या ये जो जिस कमेंट जिस कलर में मैं आपको लिख रहा हूं वो आपको अच्छी तरीके से दिखाई दे रहा है? कोई प्रॉब्लम किसी प्रकार से? चलिए बहुत अच्छी बात है, दिखाई दे रहा है। थैंक यू वेरी मच बेटा, थैंक यू। देखिए नाभिकीय संलयन या न्यूक्लियर फ्यूजन क्या है? ये एक रासायनिक अभिक्रिया है। जब दो परमाणु आपस में टकराते हैं, संयुक्त होते हैं, तो वो अभिक्रिया क्या कहलाती है? न्यूक्लियर फ्यूजन, नाभिकीय संलयन कहलाती है। सूर्य की ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? आपसे पूछा जाए कि सूर्य की ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है, तो ध्यान रखिएगा सूर्य की ऊर्जा का प्रमुख स्रोत स्रोत मेरे प्यारे साथियों नाभिकीय संलयन ही है। और नाभिकीय संलयन जिस फॉर्मूले पर आधारित है वो है E बराबर एम सी स्क्वायर, जो ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है। किस में दे रखा है? ऑप्शन नंबर ए में यहां पर E बराबर एम सी स्क्वायर को दे रखा है। ठीक है जी, राइट आंसर है ये। और ये जो फॉर्मूला है वो किस विद्वान ने प्रतिपादित किया था? तो बच्चों आइंस्टीन ने ये फॉर्मूला जो है वो दिया था। इसे द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण के रूप में भी जाना जाता है। द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण के रूप में भी हम लोग इसको पुकारते हैं। ठीक है जी, यहां पर E फॉर E किसको व्यक्त कर रही है? ऊर्जा को। M किसको व्यक्त कर रहा है? द्रव्यमान को। और C किसको व्यक्त कर रहा है? प्रकाश के वेग को। प्रकाश का वेग, वेलोसिटी ऑफ द लाइट. ठीक है, द्रव्यमान हानि को प्रदर्शित कर रहा है एम यहां पर, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण के बारे में पूरी पूरी जानकारी मैंने दी। इस प्रश्न का राइट आंसर बताया, option number B, option number C या ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर नहीं है। नाभिकीय संलयन क्या होता है ये भी बताया। और एक प्रश्न और ध्यान रखिएगा, सूर्य की ऊर्जा का प्रमुख स्रोत भी नाभिकीय संलयन है, न्यूक्लियर फ्यूजन है। इस न्यूक्लियर फ्यूजन के कारण ही सूर्य की जो हाइड्रोजन गैस है, सूर्य की जो हाइड्रोजन गैस है प्यारे साथियों, वो हीलियम गैस में कन्वर्ट हो रही है और अपार ऊर्जा, इन्फिनिटिव एनर्जी को भी प्रोड्यूस कर रही है। किसको प्रोड्यूस कर रही है? अपार ऊर्जा को भी प्रोड्यूस कर रही है। और ये किसके कारण हो रहा है? नाभिकीय संलयन के कारण ही, न्यूक्लियर फ्यूजन के कारण ही ऐसा हो रहा है। इस इन्फिनिटिव एनर्जी के कारण ही सूर्य धधक रहा है, उबल रहा है और तारा है। ठीक है जी, चलें नेक्स्ट, अगला प्रश्न, चौथा प्रश्न है आपसे पूछा गया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता के अधिकारों की निरंतरता का उल्लेख है? Article 10, article 12, article 9, article 11, SSC CHSL 2021 परीक्षा से जुड़ा हुआ ये प्रश्न भी है। जल्दी से मुझे बताइए, नागरिकता से संबंधित जो प्रश्न है उसका आंसर आपको देना है। देखिए, संविधान के भाग दो में, संविधान के भाग दो में अनुच्छेद अनुच्छेद 5 से 11 के बीच, अनुच्छेद 5 से 11 के बीच जिन चीजों का वर्णन है मेरे प्यारे साथियों, उसका नाम है नागरिकता, सिटीजनशिप। नागरिकता का वर्णन पाया जाता है। हमारे संविधान का मेरे प्यारे साथी आर्टिकल 9 क्या कहता है, जो इसमें दे रखा है, आर्टिकल 9 ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है। आर्टिकल 9 कहता है कि किसी विदेशी मुल्क की नागरिकता लेने पर भारत की नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाएगी। विदेशी मुल्क, विदेशी मुल्क की नागरिकता लेने पर, नागरिकता प्राप्त करने पर, प्राप्त होने पर भारत की नागरिकता समाप्त हो जाएगी, भारत की नागरिकता समाप्त होगी। ये कौन कह रहा है? ये आर्टिकल 9 कह रहा है। इसके बाद मेरे प्यारे साथी ऑप्शन में दे रखा है आर्टिकल 11। आर्टिकल 11 क्या कह रहा है? आर्टिकल 11 आपसे कह रहा है कि नागरिकता के संबंध में, नागरिकता के संबंध में मैं कानून बनाने का अधिकार, कानून बनाने का अधिकार, कानून बनाने का अधिकार संसद को प्राप्त है।
संसद को प्राप्त है। ठीक है जी, कानून बनाने का अधिकार संसद को प्राप्त है। आर्टिकल 12 मेरे प्यारे साथियों मूल अधिकार से रिलेटेड है, फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड है। ठीक है जी, संविधान का भाग तीन अनुच्छेद 12 से लेकर 35 ये सब फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड है, आपके नागरिकता से संबंधित नहीं है। यानी कि यहां पर न तो आर्टिकल बी, न आर्टिकल सी, न आर्टिकल डी इस प्रश्न का राइट आंसर है। तो फिर राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए। अनुच्छेद 10 नागरिकता की निरंतरता की बात करता है। ठीक है जी, लेकिन अनुच्छेद 12, अनुच्छेद 9 और अनुच्छेद 11 इस संबंध में बात नहीं करते। अनुच्छेद 9 क्या कहता है ये आपको पता चला, अनुच्छेद 11 किससे संबंधित है पता चला, अनुच्छेद 12 किससे संबंधित है ये भी पता चला, और नागरिकता संबंधी प्रावधान किन अनुच्छेदों में किस भाग में दिए गए हैं ये भी मैंने बताने का प्रयत्न यहां पर किया है। ठीक है जी, चलिए भाई, तो इस प्रकार से ये प्रश्न भी अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चर्चा करते हैं जो आज की क्लास का पांचवा प्रश्न है साथियों, और ये करंट अफेयर से जुड़ा हुआ प्रश्न है। आपसे पूछा गया है गणतंत्र दिवस 2023 की परेड में शामिल निम्नलिखित में से किस राज्य की झांकी को प्रथम पुरस्कार दिया गया? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तराखंड। चार ऑप्शंस यहां पर आपके सामने हैं, जल्दी से राइट आंसर आप लोगों को बताना है। देखिए आप जानते हैं सेवेंटी फोर्थ चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस दिवस हाल ही में आयोजित किया गया। कहां पर आयोजित किया गया? कर्तव्य पथ, कर्तव्य पथ दिल्ली। इस गणतंत्र दिवस समारोह को आयोजित किया गया और इस गणतंत्र दिवस समारोह में विभिन्न प्रदेशों ने अपनी कला, अपनी संस्कृति से संबंधित झांकियां निकाली और इन झांकियों में जो उत्तराखंड की झांकी थी साथियों, उत्तराखंड राज्य की झांकी थी, उसको फर्स्ट प्राइज क्या दिया गया बेटा? वो सॉरी, फर्स्ट प्राइज उसको मिला, प्रथम पुरस्कार उसको मिला। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। करंट अफेयर से जुड़ा हुआ ये प्रश्न है। गणतंत्र दिवस समारोह कब मनाया जाता है? तो आप जानते हैं 26 जनवरी के दिन प्रतिवर्ष गणतंत्र दिवस समारोह मनाया जाता है। 2023 का जो छब-, जो गणतंत्र दिवस समारोह था वो कौन सा गणतंत्र दिवस समारोह था? सेवेंटी फोर्थ गणतंत्र दिवस समारोह था। कर्तव्य पथ दिल्ली में ये आयोजित हुआ। उत्तराखंड को, उत्तराखंड की जो झांकी, जो उत्तराखंड की कला और संस्कृति से संबंधित थी, वो फर्स्ट प्राइज लेकर यहां पर गई। उत्तर प्रदेश भारत का एक अन्य प्रमुख राज्य है जिसकी राजधानी तो मेरे प्यारे साथियों लखनऊ है और जो जनसंख्या की दृष्टि से भारत में नंबर एक पर आता है और इसी के साथ साथ सबसे ज्यादा राज्यों को, सीमाओं को, राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करने वाला प्रदेश भी उत्तर प्रदेश है। आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश इनको ये स्पर्श करता है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वनों का विस्तार पाया जाता है।
सर्वाधिक वनों का विस्तार पाया जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि वनों का सबसे ज्यादा क्षेत्रफल किस प्रदेश में है तो आप राइट आंसर लगाइएगा मध्य प्रदेश में। और महाराष्ट्र भी भारत का एक प्रमुख राज्य है जिसकी राजधानी है मुंबई, और ये मुंबई जो है मेरे प्यारे साथियों वो वहीं पर इंडिया, गेटवे ऑफ इंडिया स्थित है। ठीक है जी, आपसे क्वेश्चन पूछा जाए गेटवे ऑफ इंडिया कहां पर है तो आप आंसर क्या लगाओगे? गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में स्थित है। और मुंबई किसकी राजधानी है? महाराष्ट्र की। मध्य प्रदेश की राजधानी का क्या नाम है? भोपाल इसकी राजधानी है। सर्वाधिक वनों का विस्तार कहां पर है? मध्य प्रदेश में। सबसे ज्यादा राज्य किस राज्य को स्पर्श करते हैं? उत्तर प्रदेश को करते हैं। लखनऊ कहां की राजधानी है? उत्तर प्रदेश की राजधानी है। और जो गणतंत्र दिवस समारोह में पहला स्थान जिस प्रदेश की झांकी को मिला उसका नाम क्या है? उत्तराखंड है। चलिए भाई, छठवां प्रश्न एसएससी जीडी परीक्षा 2019 से संबंधित प्रश्न है। एक गैंडे के सींग और मानव के बाल में मौजूद संरचनात्मक प्रोटीन का नाम क्या है? एमिनो एसिड्स, केराटिन, ग्लाइकोलिटिक और मेलानिन। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। जल्दी से फटाफट से आपको बताइए गेंडे के सींग में और मानव के बाल में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? फटाफट से आप आंसर दे पाएंगे ऐसा मेरा आप पर पूर्ण विश्वास है। सभी साथी जल्दी से इस प्रश्न का राइट आंसर मुझे लगाकर बता दीजिए। भाई वाह, बहुत अच्छा। सभी बच्चे इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर बी को मान रहे हैं। ज्यादातर बच्चों ने ऑप्शन नंबर बी को इस प्रश्न का राइट आंसर माना है। केराटिन आपकी तरफ से राइट आंसर आ रहा है और यही मेरी तरफ से भी इस प्रश्न का राइट आंसर है। गेंडे के सींग हो या मानव के बाल या मानव की त्वचा की बाहरी परत, इसमें पाई जाने वाली प्रमुख प्रोटीन मेरे प्यारे साथियों केराटिन ही होती है। एमिनो एसिड्स क्या है? कार्बनिक यौगिक है जिनसे प्रोटीन बनता है, जिनसे प्रोटीन बनता है। ऐसे कार्बनिक यौगिक जिनसे प्रोटीन बनता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे मेरे प्यारे साथियों एमिनो एसिड्स कहते हैं। ग्लाइकोलिसिस की बात करें, ग्लाइकोलिसिस लिसिस ये क्या है? ये श्वसन की प्रारंभिक क्रिया है। श्वसन की, श्वसन की प्रारंभिक क्रिया, श्वसन की प्रारंभिक क्रिया है और इसका नाम क्या है? ग्लाइकोलिसिस नाम है मेरे प्यारे साथियों। मेलेनिन क्या है? मेलेनिन के कारण जो त्वचा का रंग है, प्राकृतिक रंग, एक मेलेनिन क्या है? पिगमेंट है, पिगमेंट है। पिगमेंट का मतलब रंग द्रव्य है, रंग द्रव्य है। और ये काम क्या करता है? त्वचा को रंग प्रदान करता है, त्वचा को प्राकृतिक रंग प्रदान करता है, रंग प्रदान करता है।
ठीक है जी, त्वचा को प्राकृतिक रंग कौन प्रदान करता है? मेलानिन नामक पिगमेंट करता है। अगर शरीर में मेलानिन की कमी हो गई तो हमारी त्वचा कैसी हो सकती है? सफेद हो सकती है। बाल कैसे हो सकते हैं? सुनहरे हो सकते हैं। आंखों का रंग कैसा हो सकता है? जो बताओ कैसा हो सकता है? सफेद हो सकता है। ठीक है जी, इस प्रकार से राइट आंसर तो मेलानिन नहीं है, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है शरीर में। प्राकृतिक रंग जो त्वचा का है मेलानिन के कारण ही है। ग्लाइकोलिसिस के बारे में भी मैंने बताया, एमिनो एसिड से क्या बनता है? प्रोटीन बनता है। और इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है? कैरोटीन इस प्रश्न का राइट आंसर है। चलें भाई नेक्स्ट, अगला प्रश्न एसएससी जेई 2021 परीक्षा का प्रश्न है। Regur soil is the another name of, रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? लेटराइट मिट्टी, लाल एवं पीली मिट्टी, जलोढ़ मृदा और काली मृदा। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। जल्दी से राइट आंसर मेरे प्यारे साथियों बताइए मुझे इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर, इस प्रश्न का करेक्ट आंसर, इस प्रश्न का राइट आंसर आखिरकार क्या है, जल्दी से बताइए भाई। रेगुर सॉइल, आप ध्यान रखिएगा, रेगुर मृदा का सबसे ज्यादा विस्तार, रेगुर मृदा का सर्वाधिक विस्तार, यह क्वेश्चन आता है, सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में पाया जाता है? तो महाराष्ट्र राज्य में पाया जाता है। ठीक है जी। अच्छा, रेगुर मृदा के अन्य नाम क्या है? रेगुर मृदा किसे कहते हैं मेरे प्यारे साथियों? तो काली मिट्टी को कहते हैं। और काली मिट्टी को मेरे प्यारे साथियों इसके अलावा क्या कहते हैं? काली कपासी मृदा, काली कपासी मृदा भी कहते हैं। और विश्व स्तर पर मेरे प्यारे साथियों चेरनोजेम मृदा का मृदा भी, उष्णकटिबंधीय चेरनोजेम मृदा, ट्रॉपिकल चेरनोजेम सॉइल भी काली मिट्टी को ही कहा जाता है। और ये जो काली मिट्टी है वो लावा के विखंडन से बनती है, लावा के डिकम्पोजिशन से बनती है, लावा के विखंडन से बनती है। ठीक है जी, ये ध्यान आप दीजिएगा, क्वेश्चन सीधा सीधा आएगा। काली मिट्टी का सबसे ज्यादा विस्तार कहां पर है? महाराष्ट्र में है। काली मिट्टी कैसे बनती है? तो लावा के डिकम्पोजि-, डिकम्पोजिशन से बनती है। काली मिट्टी का अन्य नाम क्या है? रेगुर मृदा भी कहते हैं, काली कपासी मृदा भी कहते हैं, चेरनोजेम मृदा भी कहते हैं। और काली मिट्टी किसकी फसल के लिए फेमस है? तो मेरे प्यारे साथियों काली मिट्टी कपास या कॉटन की खेती के लिए, कल्टीवेशन के लिए काफी महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। लेटराइट मृदा मेरे प्यारे साथियों भारत के प्रमुख मृदा वर्ग का एक वर्ग है। और ये मेरे प्यारे साथियों अपक्षालन, अपक्षालन या फिर लीचिंग की क्रिया के लिए विशेष तौर पर फेमस है। इसमें क्या होता है, इसमें अधिक वर्षा के कारण मिट्टी के जो न्यूट्रिएंट्स हैं, पोषक तत्व हैं, वो घुलकर जमीन के अंदर चले जाते हैं, पानी में घुलकर जमीन के अंदर चले जाते हैं। इसी को अपक्षालन या लीचिंग कहते हैं। और इसके कारण ये मृदा जो है वो अनुर्वर, अनफर्टाइल हो जाती है। लाल एवं पीली मृदा भारत में दूसरे नंबर पर सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाई जाने वाली मृदा है, जो लगभग 18.6% एरिया पर, इंडिया के 18.6% एरिया पर फैली हुई है और 43.4% यानी कि लगभग 40% से ऊपर जो भारत के, भारत में विस्तृत है, भारतीय भूभाग पर विस्तृत है, उसका नाम एलुवियल सॉइल यानी कि जलोढ़ मृदा है। भारत की सबसे ज्यादा उपजाऊ मृदा कौन सी है? तब भी जलोढ़ मृदा ही इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। काली मिट्टी इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है। रेगुर मृदा का अन्य नाम क्या है? तो काली मिट्टी है। और बाद बाकी तीन मृदाएं यहां पर जो दे रखी हैं उनके बारे में भी मैंने आप लोगों को बखूबी सविस्तार बताने का प्रयत्न किया है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर हम आपके सामने रखेंगे प्यारे साथियों। और आज की क्लास का जो नेक्स्ट प्रश्न है वो एसएससी सीएचएसएल 2021 परीक्षा का प्रश्न है। पूछा गया है 11वीं शताब्दी में उज्बेकिस्तान से भारत कौन आया था? निम्नलिखित यात्रियों में से कौन सा ऐसा यात्री है जो 11वीं शताब्दी में भारत आया था? बताइए भाई। Francois Bernier option number A है, Al Biruni option number B है, Ibn Battuta option number C है, Abdur Razzaq Samarqandi option number D है। जल्दी से बताइए भाई फटाफट से। ग्यारहवीं शताब्दी में बताइए भाई फटाफट से, ग्यारहवीं शताब्दी में कौन भारत आया था? आप सभी लोग यहां पर ऑप्शन नंबर सी को इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर मान रहे हैं। ज्यादातर बच्चे ऑप्शन नंबर सी को बता रहे हैं, लेकिन मेरे प्यारे साथियों ध्यान रखिएगा, इस प्रश्न का जो एग्जैक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है। अल बरूनी। अल बरूनी पहला मुसलमान जिसने पुराणों का अध्ययन किया, पहला मुस्लिम, मुस्लिम जिसने पुराणों का अध्ययन किया, पुराणों का अध्ययन किया, स्टडी की, वो कौन सा है मेरे प्यारे साथियों? तो वो अल बरूनी है। और अल बरूनी के बारे में अगर हम चर्चा की जाए तो ये किसके साथ भारत आया था? महमूद गजनवी के साथ। महमूद गजनवी के साथ ये भारत आया है, आया था। ठीक है जी। फ्रैंकोइस बर्नियर मेरे प्यारे साथियों पेशे से चिकित्सक था, और किसका चिकित्सक था? तो मेरे प्यारे साथियों दारा शिकोह का चिकित्सक था। इतिहास में जो शाहजहां है उसका सबसे बड़ा बेटा दारा शिकोह ही था, जो उसका उत्तराधिकारी भी माना जाता था, जिसने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद भी कराया था मेरे प्यारे साथियों। और ये जो दारा शिकोह है, इसी के चिकित्सक का नाम क्या था? फ्रैंकोइस बर्नियर, जो इस प्रश्न का राइट आंसर नहीं है। इब्न बतूता कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आने वाला विदेशी यात्री था, मोरक्को का यात्री था, और इसने रेहला नामक एक पुस्तक लिखी थी। कौन सी पुस्तक लिखी थी मेरे प्यारे साथियों? रेहला नामक पुस्तक लिखी थी इसने। अब्दुल रज्जाक, अगर हम प्यारे साथियों बात करें अब्दुल रज्जाक की, तो अब्दुल रज्जाक नामक जो व्यक्ति था वो कहां पर आया था मेरे प्यारे साथियों? विजयनगर साम्राज्य की जिसने यात्रा की थी। और विजयनगर साम्राज्य में कृष्ण देवराय द्वितीय, कृष्ण देवराय द्वितीय जो शासक था, उसके शासनकाल में ये भारत आया था। ठीक है जी, तो ध्यान रखिएगा फ्रैंकोइस बर्नियर दारा शिकोह का चिकित्सक था। ग्यारहवीं शताब्दी में भारत अलबरूनी आया, जो पहला मुसलमान था जिसने पुराणों का अध्ययन किया। इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया और रेहला नामक इसने पुस्तक लिखी। और अब्दुल रज्जाक नामक जो विदेशी यात्री था मेरे प्यारे साथियों, वो विजयनगर साम्राज्य की उसने यात्रा की और जिस शासक के शासनकाल में वो भारत आया वो कृष्णदेवराय द्वितीय था। ठीक है जी, चलिए भाई शेखर कुमार जी बहुत बहुत धन्यवाद बेटा जी, बहुत बहुत धन्यवाद। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है पहले ये बताओ फटाफट से सभी साथी बताइए, अच्छा लग रहा है कि नहीं। अगला प्रश्न मेरे प्यारे साथी नवा प्रश्न है, आपसे क्या पूछा गया है? अयोध्या के राम मंदिर में प्रतिमा निर्माण के लिए शिला निम्नलिखित में से किस देश से लाई गई है? भूटान से, श्रीलंका से, मालदीव से, नेपाल से। आप सभी लोग जानते हैं सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर अयोध्या में श्री राम जी का मंदिर, विशाल मंदिर बन रहा है और भगवान राम का जो मंदिर बन रहा है उसमें भगवान राम की जो प्रतिमा बनाने के लिए शिला लाई गई है वो मेरे प्यारे साथियों नेपाल से लाई गई है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है। कहां से ली गई, लाई गई है? नेपाल से लाई गई है। Right answer option number D है। भूटान भारत का एक पड़ोसी देश है जिसे लैंड ऑफ थंडरबोल्ट के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है प्यारे साथियों? लैंड ऑफ थंडरबोल्ट के नाम से जाना जाता है। ये विश्व के सबसे पुराने, सॉरी, सबसे ज्यादा गरीब देशों में से एक है। श्रीलंका, श्रीलंका एक क्वेश्चन आता है, बताइए भाई भारत और श्रीलंका के बीच क्या स्थित है? तो पाक खाड़ी स्थित है। ठीक है जी, पाक स्ट्रेट, पाक जल संधि स्थित है।
ठीक है जी, पाक खाड़ी या पाक जलसंधि कहां पर स्थित है? भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है मालदीव किस प्रकार का द्वीप है? तो प्रवाल द्वीप का उदाहरण है। क्या है मेरे प्यारे साथियों? मालदीव भी भारत का एक पड़ोसी राष्ट्र है जो प्रवाल द्वीपों पर बसा हुआ एक प्रमुख मुल्क है। लेकिन इस प्रश्न का जो एग्जैक्ट आंसर है मेरे प्यारे साथियों वो क्या है? ऑप्शन नंबर डी नेपाल इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर भी है। ठीक है जी, चलिए दसवां प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने एसएससी सीएचएसएल 2020 परीक्षा का प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य है जिसकी सीमा नेपाल से नहीं लगती है? सिक्किम ऑप्शन नंबर ए है, Paschim Bengal option number B, Assam option number C, Uttarakhand option number D. चार ऑप्शन हैं आपके साथ में, जल्दी से मुझे बताएंगे ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी सीमा नेपाल को स्पर्श नहीं करती है। अगर हम प्यारे साथियों बात करें नेपाल की, तो नेपाल की सीमा को जो राज्य स्पर्श करते हैं भारतीय राज्य, उसमें सिक्किम भी शामिल है, उसमें पश्चिम बंगाल भी शामिल है, उसमें उत्तराखंड भी शामिल है, उसमें उत्तर प्रदेश भी शामिल है, उसमें बिहार भी शामिल है। ये सारे के सारे राज्य ऐसे हैं जो नेपाल के साथ सीमा बनाते हैं। जितने भी राज्य सीमा बना रहे हैं वो मैंने आप लोगों को यहां पर बताए। और नेपाल के साथ सबसे लंबी सीमा, सबसे लंबी सीमा जो नेपाल के साथ बनाता है वो राज्य कौन सा है? तो मेरे प्यारे साथी उस राज्य का नाम है बिहार। नेपाल के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला जो राज्य भारत का है वो कौन सा है? तो वो राज्य है आपका बिहार राज्य है। ठीक है जी प्यारे साथी, क्या नाम है? बिहार राज्य उसका नाम है। क्या नाम है? बिहार राज्य उसका नाम है। इसके बाद मेरे प्यारे साथियों इसमें से जो राज्य, जो राज्य किसकी सीमा नहीं बना रहा है, जो नेपाल के साथ सीमा नहीं बना रहा है, वो कौन सा है? असम राज्य है मेरे प्यारे साथी। राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी, सिक्किम सीमा बनाता है, पश्चिम बंगाल सीमा बनाता है, उत्तराखंड सीमा बनाता है, लेकिन असम जो है वो नेपाल के साथ सीमा बिल्कुल नहीं बनाता। ठीक है जी, चलिए बेटा जी, जैसे ही गरीब राजा जी, जैसे ही इस संबंध में कोई इंफॉर्मेशन होगी कि कब इसका एग्जाम होगा, क्या डेट रहेगी, तो मैं जरूर आपको अपडेट करूंगा। लेकिन अभी हाल फिलहाल मेरे पास भी इस संबंध में कोई विशेष अपडेट नहीं है। अगर हम बात करें मेरे प्यारे साथियों, असम राज्य जो है किस देश के साथ सबसे लंबी सीमा बनाता है, तो वो राज्य है भूटान।
क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए लैंड ऑफ थंडरबोल्ट किसे कहते हैं, तो भूटान को कहते हैं। और भूटान के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला भारतीय राज्य कौन सा है, तो असम है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बांग्लादेश के साथ, बांग्लादेश के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला मुल्क कौन सा है, तो फिर उसका राइट आंसर पश्चिम बंगाल हो जाएगा। और नेपाल के साथ सबसे लंबी सीमा कौन बनाता है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या है, बिहार है। ठीक है जी, इस प्रश्न का exact answer option number C है। चलिए भाई नेक्स्ट प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने, परमादेश रिट का क्या तात्पर्य है? एसएससी सीजीएल 2020 परीक्षा का प्रश्न है। आपके पास शरीर हो सकता है, किस वारंट द्वारा हम आज्ञा देते हैं प्रमाणित होना? चार ऑप्शंस हैं। परमादेश रिट का तात्पर्य क्या है, क्या इसका मतलब है, ये आप लोगों को मुझे बताना है। जल्दी से बता दीजिए मेरे प्यारे साथियों, फटाफट से इस प्रश्न का राइट आंसर बताइए। देखिए हम लोग जानते हैं संविधान के अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार हमको प्राप्त है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार हम लोगों को प्राप्त है। मेरे प्यारे साथी, अगर हम चर्चा करें आर्टिकल 32 की, तो इसके तहत मौलिक अधिकारों के हनन की स्थिति में हम लोग सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, सीधे सर्वोच्च न्यायालय जा सकते हैं। और सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय मेरे प्यारे साथी हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा हेतु पांच रिट जारी करता है और पांच रिटों में से ही एक रिट है परमादेश, जिसको अंग्रेजी में मैंडेमस कहते हैं। अंग्रेजी में क्या, क्या कहते हैं? मैंडेमस कहते हैं। और इसके द्वारा सर्वोच्च न्यायालय क्या कहता है? हम आज्ञा देते हैं। क्या इसका मतलब क्या है? हम आज्ञा देते हैं। यदि कोई लोक अधिकारी अपने लोक कर्तव्यों को पूरा नहीं कर रहा हो तब आप सर्वोच्च न्यायालय जा सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय उस लोक अधिकारी को आदेश देता है, किसका? परमादेश, कि हम आदेश देते हैं फटाफट से इतने दिनों के अंदर इस काम को आप पूरा करके दीजिए और अपने कर्तव्य को सुनिश्चित कीजिए। ठीक है जी, तो राइट आंसर आपका क्या है? ऑप्शन नंबर सी है। ना ऑप्शन नंबर ए, ना ऑप्शन नंबर बी, ना option number D, option number C इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है। चले भाई, एसएससी सीएचएसएल 2021 परीक्षा का ये एक और प्रश्न है। पूर्णा, मंजीरा, प्रणहिता निम्नलिखित में से किन की सहायक नदियां हैं? Option number A Sindhu, Chambal, Godavari, Yamuna. चार ऑप्शन हैं आपके सामने, जल्दी से राइट आंसर इस प्रश्न का मुझे बता दीजिए, क्या इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है। ठीक है जी, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे।
पूर्णा, मंजीरा, प्राणहिता किसकी सहायक नदियां हैं, किसकी हेल्पिंग रिवर्स हैं? आप सभी जानते हैं मुख्य नदी, मुख्य नदी और साथ ही सहायक नदियां, सहायक नदियां ये मिलकर नदी तंत्र बनाती हैं, रिवर सिस्टम बनाती हैं। और इनमें जो नदी है गोदावरी, जिसे हम क्या कहते हैं, दक्षिण गंगा कहते हैं, जिसे साथियों क्या कहते हैं, दक्षिण गंगा कहते हैं, जिसे वृहद गंगा कहते हैं, जिसे बूढ़ी गंगा कहते हैं। इन सारे नामों से अभिहित की जाने वाली गोदावरी नदी की ही कुछ सहायक नदियां हैं, जिसमें पूर्णा भी शामिल है, जिसमें आपका मंजीरा भी शामिल है और जिसमें आपका प्राणहिता भी शामिल है। ठीक है जी। इनके अलावा इंद्रावती, इंद्रावती, सबरी, सिलेरू, सिलेरू, ये सारी की सारी सहायक नदियां भी मेरे प्यारे साथियों वो आपकी गोदावरी नदी की ही सहायक नदियां हैं। Right answer option number B ही है, सॉरी ऑप्शन नंबर सी होगा, ऑप्शन नंबर सी ही इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। सिंधु नदी की प्रमुख सहायक नदियां आपकी झेलम है, चिनाब है, ठीक है, सतलज है, रावी है, व्यास है, ये सारी की सारी नदियां सिंधु नदी तंत्र के अंतर्गत आती हैं। इनमें से ज्यादातर नदियों का पानी लेकर चिनाब सीधे सिंधु में गिरती है। ये सिंधु नदी तंत्र के अंतर्गत आने वाली प्रमुख नदियां हैं। क्षिप्रा नदी, आपने एक नदी का नाम सुन रखा होगा, क्षिप्रा नदी, जिसके किनारे महाकालेश्वर बाबा महाकाल की नगरी उज्जैन स्थित है, वो चंबल नदी की सहायक है मेरे प्यारे साथियों। और चंबल नदी हो, केन हो, बेतवा हो, ये सारी की सारी नदियां मेरे प्यारे साथियों यमुना की सहायक हैं। और यमुना भारत की सबसे बड़ी सहायक नदी भी है, जो गंगा नदी की सहायक नदी है मेरे प्यारे साथी। ठीक है जी, चलिए बहुत अच्छा। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का भी एग्जैक्ट आंसर आप लोगों को प्राप्त हो चुका है। चलेंगे भाई अगला प्रश्न स्क्रीन पर हम आपके सामने रखेंगे। आज की क्लास का जो तेरहवां प्रश्न है साथी वो आपके सामने है। दिल्ली स्थित कुतुब मीनार में कितनी मंजिलें हैं? पांच, छह, आठ, सात। और ये एसएससी सीएचएसएल 2021 परीक्षा का प्रश्न है। जल्दी से आप इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर निकाल कर मुझे बता देंगे कि गुरुजी इस प्रश्न का राइट आंसर आखिरकार ये है। देखिए अगर हम प्यारे साथी बात करें कुतुब मीनार की, तो कुतुब मीनार मेरे प्यारे साथी जो है वो कहां पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है।
और इसका जो शुरुआत इसकी कराई, इसका निर्माण कार्य जो शुरू किया वो कुतुबुद्दीन ऐबक के शासनकाल में इसकी निर्माण कार्य शुरू हुआ था। कुतुबुद्दीन ऐबक किसके शासनकाल में प्यारे साथी? कुतुबुद्दीन ऐबक के शासनकाल में। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, ये जो इसका जो निर्माण पूर्ण कब हुई, तो ये ध्यान रखिएगा इल्तुतमिश ने इसको पूर्ण कराया था। इल्तुतमिश ने इसको पूर्ण कराया था। इसके पुनर्निर्माण किसने कराया? पुनर्निर्माण, तो मेरे प्यारे साथियों साथियों पुनर्निर्माण पुनर्निर्माण इसका जो कराया मेरे प्यारे साथियों वो फिरोज शाह तुगलक ने कराया था। फिरोज शाह तुगलक ने इनके शासनकाल में इस कुतुब मीनार की जो चौथी मंजिल थी वो अत्यधिक क्षतिग्रस्त हो गई थी। तो फिरोज शाह तुगलक ने क्या किया, इनकी चौथी मंजिल को बनवाया और एक और मंजिल बनवा दी, यानी कि टोटल वर्तमान समय में कितनी मंजिल है? पांच मंजिल है। पहले इल्तुतमिश के शासनकाल में कितनी मंजिल दी है? चार। फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में इसकी चौथी मंजिल क्षतिग्रस्त हो गई, उन्होंने चौथी मंजिल को रिपेयर कराया और अपने शासनकाल में इसकी एक और मंजिल बनवा दी, और इस प्रकार से कितनी मंजिल हो गई बेटा इसकी? पांच मंजिलें हो गई। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, इसका नाम कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, बख्तियार काकी, इनके नाम पर ही इस कुतुब मीनार का नाम रखा गया है। बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। कहां पर स्थित है? तो दिल्ली में। शुरुआत किसने कराई? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। पूर्ण किसने कराई? इल्तुतमिश ने। पुनर्निर्माण किसने कराया? फिरोज शाह तुगलक ने। पांचवी मंजिल किसने बनवाई? फिरोज शाह तुगलक ने। कुल कितनी मंजिल है? पांच मंजिल है। और किसकी याद में, किसके नाम पर इसका नाम रखा गया? तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर। ठीक है जी, चलिए भाई, बहुत अच्छी बात है, मजा आ रहा है पढ़ने में, बहुत सारी जानकारियां देने का प्रयत्न मेरा लगातार बना हुआ है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने रखेंगे। चौदहवां प्रश्न है, आपसे करंट अफेयर से जुड़ा हुआ प्रश्न है। सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस 8 से 10 जनवरी 2023 के बीच कहां आयोजित किया गया? इंदौर, जयपुर, नागपुर, बंगलुरु। बताओ भाई, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस, जल्दी से मुझे बताइए राइट आंसर क्या है इस प्रश्न का, एग्जैक्ट आंसर क्या है मुझे बताइए। प्रवासी भारतीय दिवस क्यों मनाया जाता है भाई? महात्मा गांधी के भारत आगमन की याद में। महात्मा गांधी आप जानते हैं 9 जनवरी के दिन भारत आए थे, उन्हीं की याद में इस चीज को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाते हैं।
और अगर हम बात करें मेरे प्यारे साथी, जो 2023 में जनवरी माह में प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया वो इंदौर में मनाया गया। इंदौर कहां पर है? मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है। क्या राइट आंसर है जी? ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर है। ज्यादातर बच्चे बता भी रहे हैं, ज्यादातर बच्चे इस प्रश्न का राइट आंसर बता भी रहे हैं। जयपुर कहां पर है? राजस्थान में मेरे प्यारे साथी, और गुलाबी शहर के तौर पर इसको जाना जाता है, लेकिन ये इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर कतई नहीं है। नागपुर महाराष्ट्र में है जी। क्या है? नागपुर महाराष्ट्र का एक प्रमुख नगर है, लेकिन इस प्रश्न का राइट आंसर नहीं है। और बंगलुरु कर्नाटक की राजधानी है, लेकिन वो भी इस प्रश्न का राइट आंसर कतई नहीं है। राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए, प्रवासी भारतीय दिवस क्यों मनाया जाता है? तो महात्मा गांधी जी के भारत आगमन की याद में मनाया जाता है। इसके बाद आने के बाद महात्मा गांधी जी ने भारत की राजनीति में भाग लिया और भारत को स्वतंत्रता दिलाने में महत्वपूर्ण रोल प्ले किया। भारत को कितने भूकंप क्षेत्रों में सीस्मिक जोन्स में विभाजित किया जाता है? एसएससी सीएचएसएल 2020 परीक्षा का प्रश्न है। बताइए भाई भारत जल्दी से। पांच चार दो छह। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, शायद आपको जानकारी हो, शायद आपको जानकारी नहीं हो। अगर नहीं है तो जानकारी आप प्राप्त कर लेंगे। आपको प्राप्त करनी चाहिए ऐसे प्रश्नों की जानकारी, क्योंकि ऐसे प्रश्न आपसे अक्सर कर पूछे जाते रहते हैं। देखिए भाई, जोन दो, zone two, zone three, zone four, zone five, zone five, इनमें भारत को विभाजित किया गया है भूकंपीय दृष्टिकोण से। नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार। ठीक है जी, ये कितने जोन्स हो गए? चार। अगर आपसे पूछा जाए सबसे ज्यादा खतरनाक स्थिति में कौन सा जोन है, तो मेरे प्यारे साथियों वो ये है जोन फाइव। सबसे खतरनाक स्थिति में भूकंप की संभावना सबसे ज्यादा इस जोन में रहती है। राइट आंसर क्या है? राइट आंसर आपका इस प्रश्न का क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी। न पांच, न दो, न छह, कितने जोन्स में डिवाइड किया गया है? चार। और उन जोन्स के नेम क्या है वो भी आपको बता दिए, और सबसे खतरनाक स्थिति में कौन सा जोन है तो वो भी मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट सोलहवां प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने। सोने और चांदी के शुद्धिकरण हेतु निम्न में से किस अम्ल का उपयोग किया जाता है? एसएससी ऑनलाइन स्नातक स्तरीय परीक्षा 2021 यानी एसएससी सीजीएल 2021 परीक्षा का प्रश्न है। फटाफट से बताइए। नाइट्रिक अम्ल ऑप्शन नंबर ए, एसिटिक अम्ल ऑप्शन नंबर बी, फॉर्मिक अम्ल ऑप्शन नंबर सी और मैलेइक अम्ल ऑप्शन नंबर डी। जल्दी से बताइए भाई, क्या इस प्रश्न का राइट आंसर है?
सोने की या चांदी का शुद्धिकरण करना हो तो इस हेतु किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? अम्लों से बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ते रहते हैं, साइट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल। कल भी एक अम्ल से एक क्वेश्चन मैंने बताया था। जो केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री के अंतर्गत ये प्रश्न पूछे जाते रहते हैं इस प्रकार के। आप सभी बच्चों के लिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप सभी बच्चे इस प्रश्न का राइट आंसर दे भी पाएंगे, ऐसा मेरा पूर्ण विश्वास है। जल्दी से राइट आंसर मेरे प्यारे साथियों इस प्रश्न का मुझे दीजिए, इस प्रश्न का लगाकर मुझे बता दीजिए, जल्दी से लगाइए भाई, क्या राइट आंसर है इसका। आप सभी लोगों ने बताया नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री, ये इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है। और वाकई में जो सोना हो या चांदी, इनका जो शुद्धिकरण करना है तो जिस अम्ल का प्रयोग इस हेतु किया जाता है उसका नाम भी नाइट्रिक अम्ल ही है। एसिटिक अम्ल सिरका में पाया जाने वाला प्रमुख अम्ल है मेरे प्यारे साथियों। फॉर्मिक अम्ल लाल चींटियों में, लाल चींटियां, चींटियां, बिच्छू हो, बर हो, इनका डंक के डंक में, ठीक है, लाल चींटियों के डंक में, बिच्छू के डंक में, बर्र के डंक में फॉर्मिक अम्ल मिलेगा। और मैलेइक अम्ल सेब में मिलता है, यानी कि मैलेइक अम्ल का प्रचुर स्रोत क्या है, तो राइट आंसर सेब इसका होगा। ठीक है जी। और बाद बाकी सोने और चांदी के शुद्धिकरण हेतु किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है, तो नाइट्रिक अम्ल का किया जाता है। ठीक है जी। चलिए भाई, बहुत अच्छा, वाह भाई वाह, अंकुश कुमार जी, मजा आ रहा है। अगला प्रश्न मेरे प्यारे साथी ये है, एसएससी सीजीएल 2020 परीक्षा का प्रश्न, किसने दीन ए इलाही, निम्नलिखित में से किसने दीन ए इलाही आरंभ किया? जहांगीर ने, बाबर ने, अकबर ने, हुमायूं ने। चार ऑप्शंस हैं, जल्दी से बताइएगा फटाफट से। भाई वाह नीतीश कुमार जी, अरे भाई वाह, जल्दी से राइट आंसर बताइए, किसने दीन ए इलाही नामक नया धर्म आरंभ किया था? और आप सभी लोग जानते हैं दीन ए इलाही नामक धर्म हो, फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना हो, इबादत खाना हो, फतेहपुर सीकरी में जोधाबाई महल हो, जोधाबाई महल हो, ठीक है, पंच महल हो, इत्यादि सारी चीजों का निर्माण, और जो आपका दीन ए इलाही नामक धर्म, दीन इलाही नामक धर्म ये किसने चलाया था? अकबर ने चलाया था। सभी धर्मों की मिलीजुली जो विशेषताएं हैं उनको एक करके एक धर्म चलाया गया था, दीन ए इलाही। ठीक है जी। मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो मेरे प्यारे साथियों, मुगल वंश का संस्थापक कौन था? बाबर था। बाबर मुगल वंश का संस्थापक। बाबर का पुत्र हुमायूं उनके बाद गद्दी पर बैठा। हुमायूं के बाद उनकी गद्दी पर उनका पुत्र अकबर बैठा और अकबर के बाद उनका पुत्र जहांगीर गद्दी पर बैठा है। ठीक है, तो ये चार शासक दे रखे हैं, चारों शासकों का क्रम जो है वो ये रहा आपके सामने। ठीक है जी, और इनमें से जो राइट आंसर है इस प्रश्न का, जो दीन इलाही नामक धर्म किसने चलाया, तो वो अकबर ने चलाया है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने है, ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष सिंगल्स 2023 के विजेता कौन है? रोहन बोपन्ना, राफेल माटो, नोवाक जैकोविच और जेसन कुबलर। चार ऑप्शंस हैं, आप जानते हैं, American Open, Australian Open, Wimbledon Open, ये सब क्या है? सॉरी फ्रेंच ओपन, ये क्या है? ये मुख्य प्रतियोगिताएं हैं। और वर्ष 2023 की जो ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष सिंगल्स खिताब जिस व्यक्ति ने, जिस खिलाड़ी ने जीता, वो नोवाक जैकोविक है। नोवाक जैकोविच है। फ्रेंच ओपन हो, ऑस्ट्रेलियन ओपन हो और या फिर क्या अमेरिकन ओपन, इनके जो पुरुष सिंगल्स, महिला सिंगल्स के खिताब हैं उनको आप जरूर याद करके जाइए, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस अक्सर कर करंट अफेयर्स के अंतर्गत बनते ही रहते हैं। बाकी रोहन बोपन्ना इस प्रश्न का राइट आंसर नहीं है, राफेल माटो इस प्रश्न का राइट आंसर नहीं है और जेसन कुबलर इस प्रश्न का राइट आंसर नहीं है। उन्नीसवां प्रश्न आपके सामने है साथियों, एसएससी एमटीएस 2019 परीक्षा का प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सी नोबेल गैस अचेतन शून्य करने के लिए उपयोग में लाई जाती है? Xenon gas, neon gas, argon gas, helium gas. अचेतन करने के लिए कौन सी नोबेल गैस का प्रयोग किया जाता है? जल्दी से आप इस प्रश्न का राइट आंसर मुझे दीजिए। जल्दी से इस प्रश्न का राइट आंसर मुझे दीजिए। आप सभी में से ज्यादातर बच्चे इस प्रश्न का right answer option number A को मान रहे हैं, जीनोन, जो कि इस प्रश्न का बिल्कुल ही सही जवाब है। इस प्रश्न का बिल्कुल ही सही जवाब क्या है? जीनोन। इसका प्रयोग ही किसके रूप में किया जाता है? अचेतक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है जी, और ये नोबल गैस भी है, सारी की सारी गैसें, चाहे जेनॉन हो, चाहे नियॉन हो, चाहे ऑर्गन हो, चाहे हीलियम हो, ये सब गैसेस क्या है? ये हीलियम जो है ये अक्रिय गैसें हैं, अक्रिय गैसें हैं।
इन्हीं को मेरे प्यारे साथियों नोबेल गैस भी कहा जाता है, नोबेल गैस भी कहा जाता है। अपने वायुमंडल में तीसरे नंबर पे सर्वाधिक मात्रा में मिलने वाली गैस कौन सी है? ऑर्गन गैस है, जो अक्रिय या नोबेल गैस का ही उदाहरण है। और बल्ब जो इत, बल्ब इत्यादि जो होते हैं उसमें टंगस्टन का एक तंतु होता है और उसके ऑक्सीकरण से बचाने के लिए बल्ब इत्यादि में ऑर्गन को भरा भी जाता है। हीलियम गैस को हाइड्रोजन की तुलना में गुब्बारों में भरा जाता है। क्यों? क्योंकि ये वायु के साथ मिलकर विस्फोटक मिश्रण नहीं बनाती है। हाइड्रोजन हालांकि गुब्बारे को ज्यादा ऊंचा ले जा सकती है, लेकिन उसके स्थान पर हीलियम का प्रयोग किया जाता है क्योंकि ये वायु के साथ विस्फोटक मिश्रण नहीं बनाती है। ठीक है जी, राइट आंसर इसका क्या है? जीनोन है। नियॉन एक और अक्रिय गैस है, एक और महत्वपूर्ण अक्रिय गैस है। एक अक्रिय गैस रेडोन भी है मेरे प्यारे साथियों, जो किसी स्थान पर भूकंप जब आना हो तो उस स्थान पर वायुमंडल में इस गैस की मात्रा में बढ़ोतरी हो जाती है। कौन सी गैस है प्यारे बच्चा? Radon gas. इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का एग्जैक्ट आंसर है। आज की क्लास का बीसवां प्रश्न आपके सामने है। कुद्रेमुख लौह अयस्क खदान कहां पर स्थित है? आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में, बिहार में, उड़ीसा में। चार ऑप्शन हैं, आप अच्छी तरीके से जानते हैं। छत्तीसगढ़ का बैलाडेला क्षेत्र हो, बैलाडेला क्षेत्र हो छत्तीसगढ़ का, तो वो आपका लौह अयस्क के भंडारों के लिए जाना जाता है। आपका बाबा बुदन पहाड़ियां हो, बाबा बुदन पहाड़ियां हो, ये भी मेरे प्यारे साथियों भारत में लौह अयस्क के भंडारों के लिए जानी जाती हैं। ये कहां पर है? कर्नाटक में। और इनके साथ साथ कुद्रेमुख का इलाका हो, ये भी लौह अयस्क के प्रचुर भंडार के रूप में जाना जाता है। और कुद्रेमुख इलाका जो है वो कहां पर आता है? कर्नाटक में आता है। कहां पर आता है? कर्नाटक में आता है। मेरे प्यारे साथी, आंध्र प्रदेश की चर्चा करें तो यहां पर एक सबसे गहरा बंदरगाह भारत का स्थित है जिसका नाम है विशाखापट्टनम। क्या नाम है? विशाखापट्टनम। हाल ही में रिलायंस कंपनी ने 10 जी डब्ल्यू गीगावाट का एक संयंत्र यहां पर लगाने की घोषणा की है। ठीक है जी, चलिए बिहार की बात करें मेरे प्यारे साथी तो इसकी राजधानी पटना है। और ये जो बिहार है आपका वो जनसंख्या घनत्व, पॉपुलेशन डेंसिटी के लिए भारत में जाना जाता है। ओडिशा की बात करें तो ओडिशा की राजधानी मेरे प्यारे साथियों भुवनेश्वर है और भुवनेश्वर इसकी राजधानी है ओडिशा की। इसके साथ ही सबसे ज्यादा प्राकृतिक आपदाओं से ग्रस्त, प्राकृतिक आपदाओं से सबसे ज्यादा ग्रस्त प्रदेश जो भारत का है वो आपका कौन सा है? वो आपका उड़ीसा है। यहीं पर भारत की सबसे बड़ी झील जिसका नाम है चिल्का झील, वो भी स्थित है। कहां पर? उड़ीसा राज्य में मेरे प्यारे साथियों। तो आज की इस क्लास में 20 प्रश्नों पर हमने चर्चा की। टाइम पूरा हो चुका है, टाइम की व्यवस्था के कारण मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूं। सभी के सभी ऑप्शंस पे चर्चा हमने की, सभी प्रश्नों के, और इनके साथ ही आपको ज्यादा से ज्यादा जानकारियां उपलब्ध कराने का प्रयत्न भी किया। आप में से कुछ बच्चों का सवाल आज की क्लास में रहा कि कुछ एग्जाम से संबंधित अपडेट हमें दीजिए। अगर कोई अपडेट मेरे पास होगी मेरे प्यारे साथी तो कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं अपने आप ही आप लोगों को एग्जाम से संबंधित अपडेट दे दूंगा। आज की क्लास आपको बहुत पसंद आई होगी, इसी उम्मीद के साथ इसी निरंतरता को मैं बनाए रखूंगा। कल के कल फिर से बेहतरीन प्रश्नों का संकलन लेकर आपके लिए मैं उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए मैं अब आपसे इजाजत चाहता हूं। जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।